नए नए वीडियो है नगलाई इस चैनल लेंग सब्सक्राइब गढ़ना नगिर्शी नवला सारे इंडियन्स तक पहुचे क्योंकि हर इंडियन को यह समझना जरूरी है कि नेपाल और इंडिया के रिलेशन में यह जो विवाद आ रहा है यह क्या है और क्यों है अधरणिया संपूर्ण रास्ट्रभक्त नेपाली अरुमा मैं यो निवेदन गरना चाहांचू कि यहां यह भीडियो ला जती सब्सक्राइब करने हो ला कि यह की सिमा विवाद को बारे मां तपाइं दे रहा मैं यह गफ दरे रहा हम रहा दुख सुका बांडे मात रहे हो यह भारत का जन जन सम्मा पुग्न जरूरी शा तिसकार राज मैं हिंदी मह बोल देश प्यारे हिंदुस इस समझने में भी दिक्कत होगी इसलिए मैं आपकी भासा का प्रयोग कर रहा हूँ मैं सेक्सपियर की एक सायरी याद करता हूँ कि मैं इसलिए तुम्हारी भासा सीख रहा हूँ ताकि तुम्हारी ताना शाही का जवाफ दे सकूँ आज नेपाल और इंडिया के इस बिव क्यों है आपके प्रधान मंत्री कहते हैं कि नेपाल और इंडिया का रिलेशन केबल गवर्मेंट टू गवर्मेंट नहीं है पबलिक लेवल रिलेशन है इसलिए मैं पबलिक लेवल पर आप लोगों से कुछ बात करना चाहता हूँ मैं बहुत पहले एक आरोप का जवाफ देना चाहता हूँ एक इलजाम जो अक्सर आपकी मीडिया नेपाल और नेपालियों पर लगाती है कि नेपाल में एंटी इंडियन सेंटिमेंट बहुत जादा है सो फिसद गलब नेपाली कभी भी एंटी इंडियन नहीं है अरे हम तो आपकी सरहदों पर लड़े हैं आपक अगर इत्यास के पन्ने खोल कर देखेंगे तो हम हर जंग में आपके लिए लड़े हैं और जिसने आपके सरहदों की हिफाज़त की है मरमर कर आपने उसी की सरहद पर कभजा कर दिया हम कभी भी एंटी इंडियन नहीं थे लेकिन आपकी गवर्मेंट ने कुछ एंटी हम तोड़ दिया आपके नेता ये कहते रहें कि हम मदेश और मदेशियों के पक्स में ये कर रहे हैं नेपाल का संभी राम मदेशियों के हित में नहीं है तो हमारा अंदरोनी मामला था ना आज मदेशियों और पहाड़ी सब एक हैं हम सब एक होकर बिरोध कर रहे हैं इंड भी तो बोलना चाहिए था, वो गोर्खा भी तो हमारे भाई है, उनके साथ भी तो हमारा रिष्टा है, लेकिन नेपाल के किसी लिडर ने गोर्खा लेंड के बारे में बोला, नहीं, no, never, किसी नहीं बोला, क्योंकि वो आपका अंद्रोनी मामला है, कोई भी नेता नेपाल का कोई भी लिडर आप लोगों के खिलाब बोलने की हिम्मत नहीं करता था पहले बार हमारे प्रधान मंत्री केपी ओली ने हिम्मत की और उन्होंने आपकी नाकावंदी का जवाब दिया और जब जेडियू ने जब पवन कुमार बर्मा ने ये बात लोग सवा में उठाई तो आप लोगों को नाकावंदी हटाना पड़ा इंडियन गवर्मेंट हमेशा ये कहती है कि वो प्रोटेस्टर्स ने ब्लॉकेट किया था वो आंदोलन कारियों ने किया था बखवास जहां कोई प्रोटेस्ट नहीं था कोई आंदोलन नहीं था आप लोगों ने उस नाके को भी ब्लॉक कर दिया था जिसके एवज में हमें दसेरे के रोज पर दसेरे के रोज हमें इतनी तकलिफ सहना पड़ा तो उस बात से हमारे लोगों के मन में एक खटास बैठ गई जो काला पानी का अभी इशू चल रहा है न वो काला पानी में कोई बिवाद ही नहीं उदर कोई डिस्प्यूशन है ही नहीं वो हमारी सरहद है जिस पर आपने जबरदस्ती कबजा कर रखा है आज से नहीं 60-65 साल पहले से कबजा कर रखा है और आपकी मीडिया ने आपके गवर्मेंट ने आपको धोके में रखा है वो सिर्फ आपको आजाद भारत का नक्षा दिखा रहे हैं वो वो नक्षा नहीं दिखा रहे हैं जो एंगलो गोर्खा वार के बाद ब्रिटिस और नेपाल के बीच में जो सुगवले ट्रिटी हुई थी उसके बाद 1827 में 1856 में और 1905 में जो नक्षे बने थे वो नक्षे आपको कोई नहीं दिखा रहा ना आपका मीडिया दिखा रहा है ना आपका गवर्मेंट दिखा रहा है तो वो जमीन आपकी है वो जमीन हमारी है हमारी थी, हमारी है और हमारी रहेगी और यह सिर्फ काला पानी का इश्यू नहीं है यह 71 जगों का इश्यू है 71 जगों का इश्यू है और आपका शियाचिन जहाँ पर घास भी नहीं उगता वहाँ पर आपके 3000 से나िक शाहिद हैं, अप लोग लड़े हैं वहाँ पर 4000 फिट उपर जाके, जहां पर घास भी नहीं उपता, तो आपका सियाचिन जैसा है, हमारे लिए हमारी धर्की वैसी है, आपका सियाचिन जैसा है, हमारे लिए सुस्ता वैसा है, के लिपए जयसा है शिर्फ इसलिए कहां कि पाकिस्तान की तरह आप लोगों से लड़ नहीं सकते हमारी कोई मजबूत फोर्श में इसलिए आप लोगों ने तो colonization साह है मित्रों. Colonization के जमाने British कितना जुल्म करते थे आप लोगों के Black Dog बोल बोल के लात और कोडों के बरशा करते थे वह आप लोगों पर. आपके बवो बेटियां भी शुरक्षित नहीं होती थी. मैंने कोई ताकतवर, कमजोर पर जोन करता है तो यहां दर्द होता है यहां से ज्वाला उठती है लेकिन ज्वाला उठने के बावजूद भी हम कुछ नहीं करेंगे ऐसा अजर आप लोग सोचते हैं तो आप लोग बहुत गलब सोचते हैं गोर्खा हैं हम गोर्खा, लड़ना हमारी खून में हैं, बुजबिल में हैं हम, और काला पानी तो हम लेकर रहेंगे, आपको वहां से हटना ही होगा, क्योंकि इंटरनेशनल विरादरी में आपका और हमारा मुल्क एक है, चाहे आपका मुल्क बड़ा हो, चाहे हमारा मुल्क चोटाओ लेकिन इंटरनेशनल विरादरी में हमारा लेवल एक है इसलिए आप लोगों को काला पानी से हटना ही होगा और नेपाल के बारे में जो ये प्रोपोगांडा फैला रखा है इंडिया की मिडिया ने इसकी मैं नेपाल की पब्लिक की तरफ से इसकी मैं घोर भथसना करता हूँ निन्दा करता हूँ एक बार नरिंद्र मोधी ने कहा कि मैं इस देश का चौखिदार हूँ तो आपके एक नेता ने यह बोल दिया कि चौखिदार थो हम नेपाल से भी मंगा सकते हैं सिर्फ चौखिदार की तरह देखते हैं अब हमें कितना बड़ा रिष्टा ह है हमारा कितना पुराना कितना historical relation है हमारा आपके लोग भी तो हमारे यहां आके लोहाशीशी उठाते हैं कवाड उठाते हैं लेकिन हम तो कभी ऐसे अलफाज इस्तमाल नहीं करते हम इज़त देते हैं आप लोगों को पड़ोसी बोलके तो इज़त देंगे तो क्या सर्पे बाठके नाचें यह क्या तो आप लोगों ने और आपकी गवर्मेंट ने इसमें इंडियन सिटीजन का कोई दोस्त नहीं है इंडिया की अवाम की कोई गलती नहीं है लेकिन आपके मीडिया ने आपके गवर्मेंट ने यह पूरा प्रोपोगांड़ा फैला रखा है और आप लोगों को धोगा दे रखा है 126 पिलर हमारे गायब हुए हैं चिर्फ यह काला पानी का इश्यू नहीं है 126 पिलर हमारे गायब हुए हैं उनको कोई जमीन नहीं खाया है कोई आसमान नहीं निगला है आपके SSB के जबान रातों रात घुशकर वो पिलर उखाण देते हैं और जो रात को जो जो नेपाल जो जमीन वो सुबह इंडिया बन जाता है अचानत ऐसे चमतकार हो जाते हैं और हमारे बॉर्डर आपके लोग आपकी गवर्मिंट उस पर कभजा कर लेती हैं अंत मैं मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि सारे नेपाली लोग यह चाहते हैं इंक्लूड मी हम सब नेपाली यह चाहते हैं कि नेपाल और इंडिया का जो रिलेशन्शिप है जो बाइलेटरल रिलेशन्शिप है यह मजबूती से रहे इसमें ऐसी दरार ना आए लेकिन अगर ऐसी ही हरकत होती रहेगी तो सहने की एक सीमा होती है एक लिमिटेशन होता है और जब वो लिमिटेशन बिजनेश करते हैं हमारे लोग जाकर होना काम करते हैं तो इस दोस्ती को पबलिक लेवल पर बरकरार रखना है और अगर बरकरार रखना है तो इंडियन गवर्मेंट को अपनी हरकतों से बाज आना होगा उसे यह समझना होगा कि हर देश को हर देश के हर नागरिक को अपन जमीन को इतना मुहबत देते हैं और दूसरों की संप्रभुता का सम्मान नहीं करते हैं मैं प्राफना करता हूँ कि आज के बाद ये सब चीजें धीरे-धीरे ठीक हो जाएंगी ऐसी नौबत नहीं आएगी कि ये मामला इंटरनेशनल कोर्ट में जाना पड़े मैं सारे नेपालियों की तरफ से यही काम ना करता हूँ जय नेपाल, जय पस्वतिनाथ